कैसे हैं आप सभी? मैं प्रिया जैन, राजस्थान से। आप सभी का स्वागत है अपने ही यूट्यूब चैनल नेचर कैनवास में। दोस्तों, आज का जो वीडियो है, मुझे जो आपके साथ टॉपिक शेयर करना है, वो सबसे पहले तो ये है कि हम जो विंटर्स में अपनी पॉटिंग सॉइल बनाते हैं, वो कैसे हमें प्रिपेयर करनी चाहिए। लेकिन उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी। मेरा आज का जो वीडियो है वो टॉपिक ये है कि जो हम सॉइल तैयार करते हैं अपने प्लांट्स के लिए, कई बार क्या होता है कि हम अपने पुराने पॉट्स, अब जैसे कि आपके समर्स के पुराने जितने भी पॉट्स होंगे उनमें आपके जो सीजनल प्लांट लगे हुए होंगे या फिर परमानेंट प्लांट भी जो अब इस मौसम में विंटर्स में फ्लावरिंग नहीं देंगे, तो हम क्या करते हैं जनरली उन्हीं की सॉइल को अपने विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स में यूज़ में ले लेते हैं। हम ना तो उस सॉइल को चेंज करते हैं, ना उस सॉइल में मतलब क्या करते हैं कि हम उसमें बस थोड़ा सा फर्टिलाइज़र ऐड कर देते हैं और उसी में हम विंटर्स के फ्लावरिंग प्लांट्स वगैरह सब कुछ लगा देते हैं। हम उस, हम ये सोचते हैं कि हमने उसमें फर्टिलाइज़र दे दिया, लिक्विड फर्टिलाइज़र दे दिया तो उसकी नीड पूरी हो गई। लेकिन अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको इसके बारे में एक बार सोचने की ज़रूरत है, क्योंकि हमें ये काम बिल्कुल भी नहीं करना है कि अगर आप अपने समर्स के प्लांट की सॉइल को काम में ले रहे हैं तो आपको उसे डायरेक्टली ऐसे यूज़ में नहीं लेना है, उसे किस तरीके से यूज़ में लेना है उसका तरीका आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो उसे बनाने के लिए आपको देखिए क्या है, विंटर्स के फ्लावरिंग प्लांट जो होते हैं उनकी पॉटिंग सॉइल बिल्कुल अलग बनती है। के फ्लावरिंग प्लांट हैं उनकी क्या है, सॉइल बिल्कुल अलग बनती है, उनकी नीड भी मतलब बिल्कुल अलग होती है। एक्चुअली होता क्या है, समर्स का सीज़न बहुत लंबा होता है और जो विंटर्स के फ्लावरिंग प्लांट होते हैं उनका साइकिल जो होता है वो बहुत छोटा होता है, क्योंकि हाँ जनरली जो मतलब गर्म इलाकों से बिलोंग करते हैं, जैसे हम राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो हमारे यहाँ विंटर्स का सीज़न बहुत छोटा होता है। जो लोग पहाड़ी इलाकों से बिलोंग करते हैं या कुछ ठंडे इलाकों से बिलोंग करते हैं वहाँ तो फिर भी ये सब चल जाता है, क्योंकि वहाँ हमेशा ठंडा मौसम बना रहता है। लेकिन जो लोग गर्म इलाकों से होते हैं उनके लिए तो सर्दियाँ दो या ढाई तीन महीने की लास्ट आती हैं, तो उसी में हमको अपने प्लांट को सारा न्यूट्रिशन देना होता है। तो जब भी आप अपने विंटर्स के प्लांट के लिए पुरानी सॉइल को यूज़ करें तो हमें उस सॉइल को पहले recharge करना बहुत ज़रूरी होता है। recharge जैसे कि हम अपने फ़ोन को recharge करते हैं, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम को यूज़ करते हैं जिससे वो अच्छे से वर्क कर सके, उसी तरीके से हमें अपनी सॉइल को भी recharge करना बहुत ज़रूरी होता है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप अपने पॉट्स का सिलेक्शन करें कि आपको कितने पॉट्स में अपने प्लांट्स लगाने हैं किन किन में लगाने हैं, जिससे कि आपको बार बार प्रॉब्लम ना आए। तो पहले आप अपने पॉट्स सारे देख लीजिए कि आपके पास कितने खाली हैं या फिर आपको नए पॉट कितने फिल करने हैं, ये सब अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए। तो फिर अगर जैसे कि मानिए मेरा ये पुराना पॉट था, इसकी मैंने इसकी सॉइल निकाल ली है, एक पॉट ये भी है, मैंने इसकी सॉइल भी निकाली है, तो अब मैं सॉइल को डायरेक्टली यूज़ करूँगी तो मुझे कोई ख़ास बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि जो इसमें पुराने प्लांट लगे हुए थे वो इसका सारा न्यूट्रिशन ले चुके होंगे और जो थोड़ा बहुत न्यूट्रिशन इसमें होगा वो मतलब इतना अच्छा बेनिफिट हमें अपने हमारे प्लांट के लिए नहीं देगा। सब तब सबसे पहले आपको क्या करना है, पुराने सारे पॉटों को खला लेना है और इनको अच्छे से एक दिन की पूरी धूप में रखना है, जिससे कि इनमें जो भी इन्फेक्शन हो वो ख़त्म हो जाए। फंगल इन्फेक्शन हो, क्योंकि बारिश के दिनों में हमारे पॉट्स में फंगल इन्फेक्शन लग जाता है, काई लग जाती है, कई बार जमा हो जाती है, तो वो सब आपको धूप में रखने से वो साफ़ हो जाएगी। आप उन्हें हल्के से झड़ाएंगे इस तरीके से। और दूसरा क्या होता है, सॉइल को recharge करने का तरीका क्या होता है, आप सारे जितने भी गमले आपको काम में लेने हैं उनकी सबकी सॉइल को आप खाली कर लीजिए एक ही बार में, और अगर वो भी पॉसिबल नहीं है तो आधे आधे करके कर लीजिए। फिर उन्हें क्या करना है आपको, जैसे ये मैंने सॉइल निकाल ली, अब इसको आपको दो दिन अच्छी सी धूप दिखानी है। अभी धूप अच्छी हो रही है, ऐसा नहीं है, तो आप अगर सुबह से शाम तक की भी पूरे दिन भर की धूप दिखाएंगे तो वो भी काफ़ी है, लेकिन दो दिन की दिखा लें तो बहुत अच्छा है। तो इस इससे क्या होगा, ये सॉइल recharge हो जाएगी। recharge से मतलब इस सॉइल में जो भी फंगल इन्फेक्शन होगा, जैसे कि किसी भी जैसे आंट्स हैं, वॉर्म्स वगैरह हैं, उन्होंने अपने एग्स वगैरह दिए होंगे, वो भी डिस्ट्रॉयड हो जाएंगे। आपका जो भी फंगल इन्फेक्शन होगा, कोई फंगस लगी होगी आपकी सॉइल में, वो भी धूप से वो ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि सूरज की जो किरण होती हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग होती हैं और वो इस सॉइल के इन्फेक्शन को बहुत जल्दी ख़त्म करती हैं। और जैसे ही आपकी सॉइल गीली गीली है तो वो भी आपकी भुरभुरी और अच्छी सॉफ्ट हो जाएगी, आपको पता चल जाएगा कि आपकी सॉइल में क्या कमी है। इस तरीके के जो ये पार्ट ये पार्ट्स होते हैं, रूट्स वगैरह होती हैं हमारी, रह जाती हैं। सॉइल को जब हम recharge करते हैं, सुखाते हैं, तो ये इनको निकालने में भी हमें आसानी रहती है। तो इसलिए सॉइल को recharge करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप सॉइल को recharge नहीं करेंगे तो आपके प्लांट्स में कोई ना कोई प्रॉब्लम लगी रहेगी, क्योंकि विंटर्स में क्या होता है कि हम जब अपने प्लांट्स को लिक्विड फर्टिलाइज़र देते हैं, वाटरिंग करते हैं, तो कई बार क्या होता है हमारे प्लांट्स में नमी होल्ड रह जाती है और नमी होल्ड की वजह से फिर उसमें फंगल इन्फेक्शन का डर रहता है। हमारा प्लांट अचानक अच्छे चलते चलते भी मरने लग जाता है। तो जब अचानक अच्छा अच्छा चलता है प्लांट मरने लग जाता है तो फिर बहुत दुख होता है, क्योंकि विंटर्स का सीज़न बहुत छोटा होता है।
समर्स में तो क्या होता है, धूप इतनी तेज़ पड़ती है कि अगर सॉइल में कोई इन्फेक्शन होता भी है ना तो वो धूप से ख़त्म हो जाता है। लेकिन विंटर्स में तो समटाइम धूप ही नहीं निकलती, इसलिए सॉइल को recharge करना बहुत ज़रूरी है। तो आप देखेंगे कि जब आप अपने सॉइल को recharge करेंगे तो उसमें एक स्ट्रॉन्ग पावर आ जाएगी। फिर उसको, उसके बाद जब आपकी सॉइल अच्छे से सूख जाए, उसमें इन्फेक्शन ख़त्म हो जाए, आप इसमें कोई भी फर्टिलाइज़र जो भी आप सॉइल तैयार करते हो अपने हिसाब से विंटर्स के लिए, वो आप मिलाकर तैयार कर सकते हैं। तो इसलिए अगर आप भी ये गलती करते हैं कि अपनी सॉइल को एज it is use कर लेते हैं या फिर पॉट चेंज नहीं करते, उसे रिपॉट नहीं करते, अपने प्लांट्स को उसी में लगा देते हैं, तो ये गलती आप मत कीजिएगा, क्योंकि इससे क्या है, आपको कोई ख़ास बेनिफिट नहीं होगा। सबसे जो बेस्ट तरीका है कि पुरानी सॉइल को निकाल के उसे अच्छे से उसे सुखाइए, धूप दिखाइए, इसमें नई सॉइल ऐड कीजिए, कुछ फर्टिलाइज़र ऐड कीजिए, फिर यूज़ कीजिए, जिससे आपको पूरे सीज़न में अपने प्लांट्स को कोई भी एक्स्ट्रा फर्टिलाइज़र देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका प्लांट्स बिल्कुल अच्छा हेल्दी खिला खिला रहेगा। बहुत मतलब कम फर्टिलाइज़र में भी बहुत अच्छा रहेगा और सॉइल भी आपकी, वरना क्या होता है कि कई बार क्या होता है कि जैसे आपने देखा होगा ऊपर की मिट्टी बहुत सख्त हो जाती है और उसमें पानी आप डालो तुरंत नीचे निकल जाता है, यानी आपकी जड़ों को तो पानी मिलता ही नहीं है, तो ये प्रॉब्लम भी हो जाती है। तो पानी भी ज़रूरी है। अगर आपको लिक्विड फर्टिलाइज़र भी देंगे और वो भी नीचे से डायरेक्ट निकल गया तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है देने का। तो क्योंकि न्यूट्रिशन जब आपके बाहर ही निकल जाएँगे तो आप अपने प्लांट्स को कितना भी वो करिए कोई फ़ायदा नहीं रहता। तो उसके लिए सॉइल को recharge करना बहुत ज़रूरी
ऐड करने से आपको ही बेनिफिट होगा, आपके प्लांट्स में पूरे न्यूट्रिशन बने रहेंगे।
वरना क्या होता है जी, बीच में जब ये सॉइल एकदम सख्त हो जाएगी, फिर वो सारे न्यूट्रिशन निकलते रहेंगे तो आपको बहुत नुकसान भी हो सकता है और फ्लावरिंग में भी मज़ा नहीं आता। विंटर्स में इतने अच्छे अच्छे फ्लावर्स आते हैं, उनकी फ्लावरिंग को एंजॉय करना मतलब सबको अच्छा लगता है और मन भी खुश रहता है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने सॉइल को परफेक्ट बनाएँ। सॉइल परफेक्ट बनाना ज़रूरी है। सॉइल अच्छी होगी तो आप कोई फर्टिलाइज़र नहीं भी दे पाएँगे किसी कारणवश, तब भी आपका प्लांट्स बहुत अच्छे से चलता रहेगा और लंबे टाइम तक चलेगा। अप्रैल मई तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेगा आपका प्लांट।
मैं आपको बताती हूँ।
जैसे कि अभी मैंने अपना एक पॉट खाली किया है, अब आप इसमें देख सकते हैं अंदर ये वाइट वाइट, ये देखें, ये इस तरीके से वाइट वाइट देख पा रहे हैं। ये चींटियों ने इसमें क्या है अपना घर बना रखा था, अपने कितने सारे एग्स दे रखे हैं और ये पूरा प्लांट से देखिए मेरा, ये देखिए कितने सारे इसमें अभी एग्स वगैरह हैं, आपको दिख रहे होंगे चलते हुए। ये वाइट से कीड़े भी, चींटियाँ भी बहुत सारी। तो क्या होता है कि कई बार हम अपने पुरानी सॉइल को जब काम में लेते रहते हैं तो इस तरह की प्रॉब्लम्स हो जाती हैं।
ये नीचे ये जो अपने घर बना लेते हैं, चींटियाँ हैं, कीड़े मकोड़े वगैरह हैं, और ये क्या करते हैं, हमारी रूट्स को डिस्टर्ब करते रहते हैं। कोई वैसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन है ना हमारी रूट्स को क्या है, रूट्स को ये अपना एज अ फ़ूड यूज़ करते रहते हैं। तो इससे कई बार हमारे प्लांट्स में बहुत इन्फेक्शन हो जाता है और बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो इसके लिए भी अपने पॉट्स को रिपॉट करना या फिर पुरानी सॉइल को recharge करना बहुत ज़रूरी है। अब जब हम इसे धूप में रखेंगे तो ये पूरी तरीके से गायब हो जाएँगे, चले जाएँगे। फिर हम एक नई सॉइल तैयार करेंगे तो इसमें ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। दूसरी प्रॉब्लम क्या आती है, कई बार ये होता है हमारा ड्रेनेज होल होता है, ये बंद हो जाता है पूरी तरीके से, रूट बाउंड हो जाता है पुराना जो प्लांट होता है, और हम उसी में अगर विंटर्स के या कोई भी नया प्लांट लगा दें तो वो नीचे से क्या है उसमें वाटरिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, वाटर वो बहुत ज़्यादा होल्ड करने लग जाता है, उससे भी हमारा प्लांट मरने का डर रहता है। तो उसके लिए भी पुरानी सॉइल को recharge करना तो ज़रूरी है ही है, और इसी के बहाने हमारा जो सब पॉट है वो रिपॉट भी हो जाता है बड़ी आसानी से। रिपॉटिंग का काम भी हो जाता है, एक काम से दो काम हो जाते हैं, सॉइल भी हमारी recharge हो जाती है। अब देखिए जैसे कि ये मैंने पुराना एक प्लांट निकाला, कितना ज़्यादा रूट बाउंड हो रहा है। अगर अब मैं इसी सॉइल में कोई विंटर्स का प्लांट लगा देती ऊपर से ही वो ऐड करके, तो वो क्या चलता, वो कुछ नहीं चलता। इसमें सॉइल में न्यूट्रिशन है ही कहाँ, सिवाय रूट्स ही रूट्स हैं पुरानी, इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है। रूट्स के अलावा इसमें कुछ भी पूरी तरीके से धूप में रख दिया है।
को ये नहीं है।
अब मैं इसे दो दिन आराम से धूप में रखूँगी, खूब अच्छे से सुखाऊँगी। देखिए पूरी सॉइल मैंने इस तरीके से फैला दी है, आप भी फैला सकते हैं धूप में खूब आराम से, जिससे क्या है आपके सॉइल को एक नई एनर्जी मिलेगी। एक recharge आपकी जब सॉइल हो जाएगी ना, वो बहुत अच्छा वर्क करेगी, उसे एक नई पावर मिलेगी। सूरज की जो ये किरणें होती है ना, बहुत स्ट्रांग होती हैं, ये बहुत पावरफुल होती हैं। ये मिट्टी के अच्छे से अच्छे इन्फेक्शन को ख़त्म कर देती हैं, सॉइल को दोबारा recharge कर देती हैं। जैसे प्लांट्स अपना खाना बनाते हैं ना, कि जैसे पत्तियों के द्वारा वो खाना बनाते हैं, पत्तियाँ खाना कहाँ से बनाती हैं, क्लोरोफिल के प्रोसेस से, और वो किससे मिलता है कि आपको सूरज की रोशनी से आपको वो अपना खाना बनाती हैं। तो क्या होता है, सेम यही प्रोसेस सॉइल का भी होता है। सॉइल को भी recharge होने की ज़रूरत होती है, जो वो अपनी एनर्जी गेन करती है ना सीजनल प्लांट्स को देने के लिए, वो इन सूरज की किरणों से ही गेन करती है। वो तभी पॉसिबल है जब हम अच्छे से अपनी सॉइल को पूरी तरीके से recharge करें। ये देखिए मैंने अपने पॉट्स भी धूप में रख दिए हैं, ये जिससे क्या है ना जो भी इन्फेक्शन होगा वो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। हम क्योंकि हमारे विंटर्स के प्लांट बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, उनको चलाना बहुत टिपिकल काम होता है। ज़रा सा भी इन्फेक्शन चल, अच्छे चलते हुए प्लांट्स को ख़त्म कर देता है। तो दोस्तों ये कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी थी जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती थी। चाहे आप अपने प्लांट्स को लगाने के लिए एक दो दिन लेट हो जाएँ, लेकिन जल्दबाजी ना करें। आप उन्हें वो सॉइल दें जो पूरे सीज़न आपके साथ अच्छे से वो फ्लावरिंग दे सकें और आपको, आपके गार्डन को बिल्कुल ब्यूटीफुल बना के रख सकें। उसके लिए आपको भी कुछ मेहनत करनी पड़ेगी और थोड़े एफर्ट्स करने पड़ेंगे, अपने प्लांट्स को टाइम देना पड़ेगा। जब हम किसी के लिए कुछ करेंगे तभी तो वो हमें कुछ देगा। तो हमारे प्लांट्स तो वैसे भी बहुत मतलब ऐसे होते हैं, विंटर्स के बहुत नाजुक होते हैं, तो उनको, उनके लिए ये सब करना तो हमारा बनता है अच्छी अच्छी फ्लावरिंग लेने के लिए। तो आशा करती हूँ दोस्तों आपको मेरी ये दी हुई जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जुड़े रहिएगा नेचर कैनवास के साथ अच्छी अच्छी जानकारी पाने के लिए। मिलेंगे फिर एक नई जानकारी के साथ। गुड बाय दोस्तों।